नमस्कार, मैं हूँ प्रवीण और आप सभी का स्वागत है NewsClick के शो daily roundup में। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। पेट्रोल कीमत के विरोध में विपक्षी नेता साइकिल से पहुँचे संसद। पेगासस का शिकार हुए पत्रकारों ने सुप्रीम कोर्ट में दायर की याचिका, सरकार से जवाबदेही की मांग। haryana, दो महीने के आंदोलन के बाद निर्माण मजदूरों ने डिप्टी सीएम आवास का घेराव किया। उत्तराखंड, क्या आप साइंस रिसर्च कॉलेज के लिए 25,000 पेड़ों को कटने देना चाहेंगे? यूपी महिला शिक्षक संघ ने तीन दिन की period leave की मांग की। और आखिर में हम बात करेंगे corona अपडेट की। देश में 24 घंटों में तीस हजार पाँच सौ उनचास नए मामले, 422 मरीजों की मौत। पिछले हफ्ते ही किसानों के समर्थन में संसद पहुँचने के बाद आज यानी 3 अगस्त को पेट्रोल की बढ़ती कीमतों के विरोध में rahul gandhi के नेतृत्व में विपक्षी नेता साइकिल से संसद भवन पहुँचे। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष rahul gandhi के अलावा इस साइकिल मार्च में DMK, NCP, Shiv Sena, Samajwadi party, Rajad, CPIM, CPI, IUML, revolutionary socialist party, Kerala Congress, Jharkhand Mukti Morcha, NC, TMC के नेता शामिल रहे। आपको बता दें कि कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष rahul gandhi ने आज पेगासस विवाद समेत कई मुद्दों पर केंद्र सरकार को घेरने के लिए अपने घर पर विपक्षी दलों के नेताओं को नाश्ते पर बुलाया था। rahul gandhi की इस बैठक में 14 पार्टियों के नेता शामिल हुए। हालाँकि बैठक में आम आदमी पार्टी, बसपा के नेता शामिल नहीं हुए। इस बैठक में rahul gandhi ने विपक्ष के नेताओं के साथ कृषि कानून, पेगासस, स्नूपगेट, पेट्रोल डीजल की बढ़ती कीमत समेत कई मुद्दों पर चर्चा की। पेगासस जासूसी मामले में सुप्रीम कोर्ट में कई याचिकाएँ दायर की जा चुकी हैं। इस कड़ी में अब चार पत्रकार परंजय गुहा ठाकुरता, एस एन एम आब्दी, प्रेम शंकर झा और रूपेश कुमार सिंह के साथ कार्यकर्ता इप्सा शताक्षी ने सुप्रीम कोर्ट में कहा कि फॉरेंसिक जाँच के आधार पर यह बात पक्की है कि उनके मोबाइल में स्पाईवेयर इंस्टॉल करके जासूसी की गई थी और ये मांग है कि सरकार अपनी छवि साफ करे और इस पर जवाब दे। इस मसले पर आइए सुनते हैं कि वरिष्ठ पत्रकार अभिसार शर्मा का क्या कहना है।
पेगासस एक ऐसा मामला है दोस्तों, एक ऐसा जासूसी मामला जिसमें हमारे 40 पत्रकारों, विपक्ष के कई नेताओं के फोन को हैक किया गया, उनकी जासूसी कराई गई, लड़कियों की जासूसी कराई गई, यानी कि तमाम हदें पार कर ली गई। भारत सरकार यह भी मानने को तैयार नहीं कि हमने पेगासस तकनीक खरीदी या नहीं खरीदी। दुनिया भर में तमाम मुल्क इसकी जाँच करा रहे हैं दोस्तों, भारत को छोड़ के। जी हां, और अब नीतीश कुमार जो कि बिहार में भारतीय जनता पार्टी के सहयोगी हैं, वो भी सामने उभर कर आ गए हैं। वो भी कह रहे हैं कि भाई इस मामले की जाँच होनी चाहिए। एक बड़ा प्रश्न सामने यह बना हुआ है कि आखिर modi सरकार इस मामले की जाँच क्यों नहीं करना चाह रही है, कि आखिर modi सरकार कब पसीजेगी, कब मानेगी कि अपने ही देश के नागरिकों की फोन की हैकिंग करना गलत है।
दिक्कत क्या मैं आपको बताता हूं दोस्तों कि अगर modi सरकार इस जांच को तैयार हो जाती है तो, और अगर हम इस जांच के नतीजों तक पहुंचते हैं जहां यह प्रमाणित हो जाता है कि भारत की सरकार या भारत की कोई एजेंसी हमारे पत्रकारों के फोन हैक करा रही थी, विपक्ष के नेताओं के फोन हैक करा रही थी, तो इससे बड़ा गैरकानूनी काम कोई नहीं है। आईटी एक्ट के सेक्शन 43 साफ तौर पर कहता है दोस्तों, क्या कहता है कि आप किसी का फोन हैक नहीं करा सकते, किसी के कंप्यूटर में आप इस तरह से जो है परिवर्तन नहीं कर सकते, संशोधन नहीं कर सकते। इसलिए सरकार इस मामले से डर रही है।
haryana में दो महीने तक कैंपेन करने के बाद निर्माण मजदूरों के आज यानी तीन अगस्त को उप मुख्यमंत्री आवास का घेराव किया। haryana के यह निर्माण मजदूर दो महीने से अपनी कई मांगों को लेकर आंदोलन कर रहे थे, जिसमें स्टेट वेलफेयर बोर्ड में आसानी से रजिस्ट्रेशन करवाने की मांग सबसे अहम है। भवन निर्माण कामगार यूनियन इस आंदोलन का नेतृत्व कर रहा है, राज्यव्यापी कैंपेन चला रहा है। बीएनकेयू की अध्यक्ष कमलेश लाहली का कहना है कि महामारी की वजह से निर्माण मजदूरों के पास न के बराबर काम है। वह पहले ही कम कमाई कर पाते थे, अब उनकी आय और भी कम हो गई है। बीएनकेयू ने उप मुख्यमंत्री दुष्यंत सिंह चौटाला के सिरसा आवास का घेराव तीन अगस्त को किया। बीएनकेयू ने बताया कि उन्होंने पिछले दो महीने में करीब 200 आम सभाएं हुई हैं। लाली ने कहा कि उन्हें उम्मीद है कि महिलाएं आंदोलन में आगे आकर निर्माण मजदूरों की मांगों को उठाएंगी। देहरादून के बालावाला के जंगल से 25,000 पेड़ों को काटकर साइंस रिसर्च कॉलेज बनाने की योजना है, जहां पर बायोलॉजी, इकोलॉजी, केमिस्ट्री, जलवायु परिवर्तन, धरती पर जीवन, बायोटेक्नोलॉजी समेत धरती प्रकृति, मनुष्य से जुड़े विषयों पर शोध किया जाएगा। बालावाला क्षेत्र में रेंजर राकेश नेगी बताते हैं कि जुलाई में अपर सचिव आनंद वर्धन ने इस वन भूमि का निरीक्षण किया था। हमने उन्हें जगह दिखाई, तकरीबन पच्चीस हजार पेड़ इस जगह पर हैं। Indian Institute of Science Education and Research यानी आईआईएसआर स्तर के साइंस रिसर्च कॉलेज के लिए उच्च शिक्षा विभाग ने केंद्र को प्रस्ताव भेजा है। आईआईटी आईआईएम की तर्ज पर उत्तराखंड को आईआईएसआर स्तर का शैक्षिक संस्थान भी मिल जाए। नाम जाहिर न करने की शर्त पर विभाग में कार्यरत सदस्य बताते हैं कि ये अभी शुरुआत स्टेज में है। बालावाला में ही जगह देखी गई है, केंद्र को इसका प्रस्ताव भेजा जा चुका है, अभी इस पर सहमति नहीं मिली है। देहरादून में पर्यावरण कार्यकर्ता डॉक्टर आंचल शर्मा ने ऑनलाइन पिटीशन दाखिल करने वाली संस्था चेंज डॉट ऑर्ग पर बालावाला के जंगल बचाने के लिए याचिका दाखिल की है, ताकि बालावाला के जंगल को कटने से बचाया जा सके और लोगों का ध्यान इस मुद्दे पर खींचा जा सके। पच्चीस जुलाई की रात को दाखिल पिटीशन पर छह दिन में दो अगस्त तक उन्नीस हजार पाँच सौ पैंतालीस हजार से अधिक लोग हस्ताक्षर कर चुके हैं।
महिलाओं के अधिकारों पर जोर देने की दिशा में एक प्रशंसनीय कदम उठाते हुए उत्तर प्रदेश महिला शिक्षक संघ ने हाल ही में सभी निजी और सार्वजनिक क्षेत्र की शिक्षिकाओं के लिए तीन दिन की period leave की छुट्टी की मांग की है। सबरंग इंडिया से बात करते हुए संघ की अध्यक्ष सुलोचना मौर्य ने कहा कि संघ के सदस्यों ने 25 जुलाई 2021 को ट्विटर के माध्यम से उत्साहजनक प्रतिक्रिया मिलने के बाद इस लक्ष्य की ओर अपने अभियान को मजबूत करने का संकल्प लिया है। मौर्य ने कहा, ग्रामीण क्षेत्रों में महिलाओं को स्कूलों से स्कूलों में पढ़ाने के लिए सैकड़ों किलोमीटर की यात्रा करनी पड़ती है। पीरियड्स के दौरान शरीर में दर्द होता है। हमारे द्वारा बार बार इस छुट्टी के लिए पूछना पड़ता है। ऐसे में हम एक अवधि के अवकाश के प्रावधान के लिए अनुरोध करते हैं। मुख्यमंत्री और उनकी सरकार मिशन शक्ति की बात करती है, इसलिए यह मांग उचित है। सरकार और अन्य अधिकारियों को लिखे अपने पत्र में सदस्यों ने बताया कि बिहार सरकार पिछले 30 वर्षों में से महिलाओं को विशेष अवकाश के रूप में दो दिन की छुट्टी प्रदान करती है। इसी तरह उत्तर प्रदेश में महिला कर्मियों को बीमारी की छुट्टी के रूप में रेस्ट लेना पड़ता है। मौर्य ने आगे बताया कि कई बार टीचरों के पास दो ही विकल्प होते हैं, या तो वे गंदे वॉशरूम इस्तेमाल करें या फिर खेतों में जाएं। यह कठिन होता है, खासकर तब जब टीचर अपने पीरियड्स में होते हैं, क्योंकि उन्हें पहले ही दूर दराज के गांवों में मौजूद स्कूल तक पहुंचने के लिए लंबा सफर तय करना पड़ता है। इस तरह के मुद्दों के परिणाम स्वरूप महिलाओं के लिए विभिन्न यूरिनरी संक्रमण हो सकते हैं। शिक्षक संगठन ने इसी तरह की कठिनाइयों से निजात पाने के लिए तीन दिन की छुट्टी की मांग की है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज मंगलवार यानी तीन अगस्त को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में corona के तीस हजार पाँच सौ उनचास नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा corona से आज दूसरे दिन भी 422 मरीजों की मौत हुई है, जिनमें सबसे ज्यादा यानी 118 मरीजों की मौत केरल में हुई है। वहीं महाराष्ट्र में आज छह दिन बाद 100 से कम यानी 90 मरीजों की मौत हो चुकी है। साथ ही इसी दौरान देश भर में corona से पीड़ित अड़तालीस अड़तीस हजार आठ सौ सतासी मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में 8,760 मामले कम हुए हैं। देश में corona के मामलों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ सत्रह लाख छब्बीस हजार पाँच सौ सात हो गई है, जिनमें से अब तक चार लाख पच्चीस हजार एक सौ पंचानवे लोगों की मौत हो चुकी है। देश में corona से पीड़ित संतानवे दशमलव तीन आठ फीसदी यानी तीन करोड़ आठ लाख छियानवे हजार तीन सौ चौवन मरीजों को ठीक किया गया है और देश में एक्टिव मामलों की संख्या घटकर एक दशमलव दो सात फीसदी यानी चार लाख चार हजार नौ सौ अंठावन हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताजा जानकारी के अनुसार देश में corona vaccine की सैंतालीस करोड़ पचासी लाख चौवालीस हजार एक सौ चौदह डोज दी जा चुकी है, जिनमें से इकसठ लाख नौ हजार पाँच सौ सतासी vaccine की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। आज के daily राउंडअप में बस इतना ही। न्यूज़क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो करें। न्यूज़क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।